Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के नंबर 1 स्टडी चैनल wifistudy में। Now wifistudy is a part of Unacademy group friends. दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हो और मैं Deepak Tirthyani एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया शानदार गजब का सेशन लेकर गाइस, जो कि बेस्ड होने वाला है ऑर्डर एंड ranking पर। तो क्या आप सभी लोगों को मेरी वॉइस क्लियर है? एक बार सभी बच्चे थम्स अप कर देंगे सेशन को और दिल से लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे गाइस। क्या हालचाल है आप लोगों की? जी बिल्कुल, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमेशा से ही एग्जाम के अंदर आता रहा है ऑर्डर एंड ranking. ठीक है, तो बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल लो लेवल से बिल्कुल हाई लेवल तक हम लोग पढ़ने वाले हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को ज्ञात है कि भैया लॉकडाउन क्यों लगा है, ये तो आप सभी लोग जानते हो, कोरोना वायरस बहुत ही तेजी से फैल रहा है, तो आप लोग भी अपने स्वास्थ्य का बिल्कुल ध्यान में रखें। ठीक है, सब्जियों वगैरह या जो भी बाहर की आप लोग चीजें लेकर आए तो उन्हें स्वच्छ साफ पानी से जरूर धो लें एक बार, है ना। तो बिल्कुल अभी नियर में ही मेरे घर के पड़ोस में ही है ना, दो चार लोगों को अभी जो है एक पॉजिटिव वापस से पाए गए हैं, इसीलिए मैं आप लोगों को भी भैया सतर्क कर रहा हूँ और मैं भी खुद भी सतर्क रहने की पूरी पूरी कोशिश रहती है अपनी भी, है ना। तो उम्मीद यही है कि बस किसी को हानि ना हो, है ना। चलते दोस्तों आगे की तरफ बढ़ते हैं, सभी लोग कर दो। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले। शुरुआत करेंगे एक मोटिवेशनल कोट के साथ में। सफल होने के लिए आपके पास जबरदस्त दृढ़ता और जबरदस्त इच्छा शक्ति होनी चाहिए। बहुत सारे लोगों को लग रहा है अरे अभी तो खूब समय मिल गया, लॉकडाउन हो गया, अब तो आराम से रेस्ट करेंगे, बाद में पढ़ेंगे। बस जिसने ये सोचा और पिक्चर खत्म, यूं समझ लो। ठीक है, जो इस जगह पर सुस्त हो गया ना, इस लेवल पर आकर अगर सुस्त हो गया है कि भैया जीडी का नोटिफिकेशन नहीं आया, तो भैया अगर मान लो यूं सपोज करो कि अगले एक महीने में अगर तुम्हारा एग्जाम है, तो क्या आज आप प्रिपेयर हो क्या, एग्जाम देने लायक हो क्या, क्या आप लोग सिलेक्शन ले लोगे क्या? अभी अभी सीएचएसएल का एग्जाम देकर आए हो ना आप लोग, उससे पहले भी आपने एनटीपीसी सीबीटी 1 दिया है। अब आगे जाके आप लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम दोगे, जो जिसका जिसकी क्लास ये चल रही है, जीडी, एमटीएस, स्टेट लेवल के पुलिस के एग्जाम, पटवारी के एग्जाम, सभी आप लोगों को देने हैं। ठीक है, यानी अगले छह महीने में बड़ी बड़ी बहुत सारी वैकेंसीज दोस्तों आप लोगों के लिए है, जिसके एग्जाम आपको देने हैं। तो क्या आप लोग अपनी एक सीट रिजर्व कर पाओगे, ये आप लोगों को सोचना है, या आज आप लोगों को रियलाइज करना है कि यस हम लोग कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो वही चीज है, बहुत ही प्यारी चीज कही है स्वामी विवेकानंद जी ने।
सफल होने के लिए आपके पास जबरदस्त दृढ़ता और जबरदस्त इच्छा शक्ति होनी चाहिए। जब तक आपको इच्छा ही नहीं है ना कि आपको आगे बढ़ना है तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको आगे नहीं बढ़ा सकती। ये तो आपको पढ़ना पड़ेगा और आपको ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। मैं तो बिल्कुल बेसिक से हाई लेवल तक हर एक चीज को आपको सिखा ही रहा हूं। नया बैच अपना ssc कैटेगरी के अंदर दोस्तों चालू हो गया है और वो बैच किससे रिलेटेड है? लॉजिकल reasoning से रिलेटेड है। तो मेरे भाई उस बैच को ज्वाइन कर लेना। साथ ही साथ 21 तारीख को एक नया बैच फिर से लॉन्च कर रहा हूं मैं। 21 तारीख को ही एक नया बैच फिर से आने वाला है दोस्तों, जिसको आप लोग दीपू 10 कोड लगाकर ज्वाइन कर लोगे। और सबसे बड़ी प्लस वाली बात यह है कि सभी टीचर्स की क्लासेस दोस्तों अलग-अलग होने वाली है, अलग-अलग टाइमिंग पर। तो 16 अप्रैल से एक चालू हो गया है, एक 21 अप्रैल से अपना चालू होने वाला है। तो दोनों बैचेस को आप लोग एक्सेस कर पाओगे। दीपू 10 कोड लगाकर एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको सारी क्लासेस मिल जाएगी। इसके अलावा जिन बच्चों ने Unacademy पर मेरी प्रोफाइल को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लेना। डेली रात को 9 बजे अब क्लास हुआ करेगी, रात को ssc कैटेगरी में 9 बजे और 10 बजे। तो सोने से पहले ये मॉक टेस्ट कंटिन्यू रखना है, जो अंत तक बना रहेगा वही सिलेक्शन लेकर जाएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एवरी संडे आप लोगों के लिए होता है बढ़िया सा टेस्ट। इस बिगेस्ट फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट को लगाना दोस्तों सभी के लिए कंपलसरी है, यूं समझ लो। बिना मॉक टेस्ट के सिलेक्शन होना ही नहीं है। आप ये सोच लो कि बस मैं टॉपिक पढ़ लूं और टॉपिक से रिलेटेड प्रैक्टिस कर लूं तो बिल्कुल गलत बात है। सिलेक्शन तो तभी होगा जब आप मॉक टेस्ट लगाएंगे, और Unacademy पर वो सुविधा भी आप लोगों के लिए अवेलेबल है। रात को 9 बजे आप 2 मॉक टेस्ट तो रोज मेरे साथ लगा ही सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं ऑर्डर एंड ranking की। सबसे पहले बात करेंगे कि एग्जाम में, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किससे, ऑर्डर एंड ranking से, ठीक है। तो टाइप ऑफ क्वेश्चंस की मैं बात कर लेता हूं यहां पर कि कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। सबसे पहले वो पूछता है कि एक होती है, सबसे पहले बेसिक समझ लेना चीजों का। देखिए अपर लेवल और हाई लेवल और एक स्पीड और एक्यूरेसी तो बात की बात होती है। पहले हर एक चैप्टर की जड़ को पकड़ना बहुत जरूरी है। आपको यह पता होना चाहिए कि एग्जामिनर कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चन वो पूछ सके, पूछेगा। इस चैप्टर का नाम है ऑर्डर एंड ranking और हिंदी में इसको बोला जाता है क्रम निर्धारण। क्या बोला जाता है? क्रम निर्धारण। तो आपको क्रम निर्धारित ही करना है, यूं समझ लो, ठीक है।
अब आपको व्यक्ति दे देगा, कुछ व्यक्ति दे देगा, एक जैसे कि एक रो में, एक पंक्ति में बैठे हुए व्यक्ति दे दिए उसने, और किसी एक व्यक्ति को पकड़कर बोल दिया कि उसका बाएं से स्थान इतना है, दाएं से स्थान इतना है, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने होंगे। तो पहला क्वेश्चन आपका जो एग्जाम के अंदर बनता है वो बनता है total number of student in a row और क्लास, कक्षा में या पंक्ति में कितने व्यक्ति बैठे हैं, ये पूछता है पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन ये पूछ सकता है, डाटा दिया हुआ होगा और आपसे पूछेगा मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हो सकते हैं, मिनिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट पंक्ति में कितने बैठ सकते हैं, व्यक्तियों की पोजीशंस, स्थिति पूछ सकता है कि कौन सा व्यक्ति कौन सी स्थिति पर बैठा हुआ है, बाएं से या दाएं से, या फिर व्यक्ति अपनी स्थिति बदल दें तो टोटल कितने व्यक्ति होंगे या व्यक्तियों की स्थिति क्या होगी। ये मेनली फाइव टाइप के क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये बात सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए कि इन पांच टाइप के अलावा और कोई क्वेश्चन इनके अंदर नहीं बनेगा, यूं समझ लो। ठीक है, क्लियर है। कुल व्यक्तियों की संख्या ये पूछ लेगा, मैक्सिमम अधिकतम व्यक्तियों की संख्या कितनी है, मिनिमम व्यक्तियों की संख्या कितनी है, उसके अलावा व्यक्तियों ने अगर पोजीशन बदल दी है तो कितने व्यक्ति हैं, और इसके अलावा पोजीशन ऑफ पर्सन्स कितने होंगे। इन सबको समझने से पहले आपको इस चैप्टर का बेसिक कंसेप्ट समझना पड़ेगा, क्योंकि एग्जामिनर यहीं पर हमें फंसा देता है। कभी-कभी बायां की जगह, लेफ्ट की जगह क्या लिखा हुआ होता है कि राम का प्रारंभ से स्थान पंद्रह है, position of Ram from starting is fifteen, Ram की ऊपर से स्थिति टॉप से पोजीशन पंद्रह है, राम के आगे पंद्रह लोग हैं, राम के पहले पंद्रह लोग हैं, ऐसा भी दे सकता है। तो ये जो लेफ्ट लिखा हुआ है ना, इस लेफ्ट का मतलब सिर्फ लेफ्ट ही नहीं है, स्टार्ट का मतलब भी लेफ्ट होता है, टॉप का मतलब बोलेगा तो भी आप लेफ्ट बोलोगे, अहीड आगे की तरफ बोलेगा कि राम से आगे पांच लोग हैं तो अहीड का मतलब भी पहले यानी कि बायां ही होता है, बिफोर, बिफोर का मतलब भी लेफ्ट होता है, बायां होता है। तो ये चीज समझ में आ गई कि नहीं आ गई? फटाफट से थम्स अप करके बता दो कि यस सर लेफ्ट का मतलब लेफ्ट ही नहीं होता, आपको कुछ भी दे सकता है डाटा के अंदर, ठीक है, स्टार्टिंग दे सकता है, टॉप से दे सकता है, अहीड दे सकता है, बिफोर दे सकता है, तो इन सबका मतलब लेफ्ट होता है, बायां होता है, ठीक है। इसके अलावा राइट का मतलब क्या होता है, दायां का मतलब क्या होता है? राइट मतलब दायां होता है, पर दायां मतलब क्या, last, the position of Ram from last is seventeen, the position of Ram from bottom is seventeen, 17 persons behind of Ram, 17 persons sit after का मतलब भी क्या होता है, बाद में होता है, दायां ही होता है। तो अंतिम से, नीचे से, पीछे से, बाद में, सबका मतलब क्या होता है, दायां होता है, राइट होता है। ठीक है, तो सबसे पहली चीज तो ये समझ में आ गई कि नहीं आ गई? जल्दी से बता दो कि यस सर ये बेसिक चीज समझ में आ गई हमारी। ठीक है, अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज की। अभी आप इस स्क्रीन को देख रहे हो, ठीक है, आपके सामने मोबाइल की स्क्रीन होगी या लैपटॉप की स्क्रीन होगी, कंप्यूटर की स्क्रीन होगी। अभी आप इस स्क्रीन को देख रहे हो, है ना, जैसे मैं खड़ा हूं ऐसे आप लोग भी इस स्क्रीन को देख रहे हो। तो आपका इधर वाला जो पोर्शन होगा ना, इधर वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन हमेशा लेफ्ट होगा और ये वाला पोर्शन हमेशा राइट होगा, यानी ये बायां होगा, ये दायां होगा। ठीक है, तो सबसे पहला कंसेप्ट मैं बात कर रहा हूं यहां पे, ठीक है, केस वन, केस वन मैं सबसे पहले ले रहा हूं। मान लो एक पंक्ति है, ठीक है, इस पंक्ति में एक व्यक्ति है राम, उस राम की लेफ्ट से पोजीशन, उस राम की बाएं से जो स्थिति है ना वो 10 है, और इसी राम की दाएं से स्थिति, राइट से जो पोजीशन है, राइट मतलब कि दायां, दाएं से जो स्थिति है वो 15 है। और मेरा क्वेश्चन ये है कि इस पंक्ति में टोटल कितने लोग हैं। बिल्कुल बेसिक से चल रहा हूं भाई मैं, ठीक है, कोई ये ना कहे कि सर ये तो हमें आता है, ये बच्चे वाली चीजें क्या बता रहे हो। अरे भैया, ओवर कॉन्फिडेंस और कॉन्फिडेंस में बहुत बड़ा फर्क होता है। हमेशा कॉन्फिडेंट रहना चाहिए, उससे चीजें आसान होती हैं, पर जिंदगी में जब ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं ना तो फिर दिक्कत वहीं से चालू हो जाती है। ठीक है, बस रिलैक्स होके मस्त तरीके से बस समझते जाओ, जो समझा रहा हूं समझ लो, हूबहू चीजें उठकर तुम्हारे एग्जाम में आ जाएगी, इतना मैंने बोल दिया। ठीक है, चलिए भाई, ऑब्वियस ही बात है, एक व्यक्ति है राम और इस राम की बाएं से स्थिति है 10 और राम की दाएं से स्थिति है 15। मेरा क्वेश्चन ये है कि टोटल कितने लोग हैं? क्या मुझे पेन चलाने की भी जरूरत है क्या? ये तो कॉमन सेंस का क्वेश्चन है ना सर। मान लो मैं एक व्यक्ति हूं राम, मेरी बाएं से स्थिति दे रखी है 10, दाएं से स्थिति दे रखी है 15, तो 10 और 15 बहुत सारे लोग बोलेंगे 25, पर थोड़ा सा सोचो तो सही, मुझे दो बार गिन लिया, मुझे लेफ्ट से भी गिन लिया, मुझे राइट से भी गिन लिया, यानी 10 और 15 टोटल 25 तो हुए, पर मेरी पोजीशन तो 10 में भी काउंट हो गई और मेरी पोजीशन 15 में भी काउंट हो गई ना, तो मैं दो थोड़ी हूं, मैं तो एक ही हूं ना। तो यहां से एक सिंपल सा फॉर्मूला क्या बनाया कि अगर हमें टोटल निकालना है तो टोटल का सीधा सा मतलब ये हुआ कि लेफ्ट वाली पोजीशन और राइट वाली पोजीशन दोनों को काउंट करो।
आप क्या काउंट करोगे? लेफ्ट वाली पोजीशन और राइट वाली पोजीशन दोनों को काउंट करोगे, पर राम दो बार नहीं गिननाई में आना चाहिए, इसलिए एक बार उसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। यानी ये हमारा फॉर्मूला परमानेंटली आपको याद रखना है, जो कि बहुत सारी जगह पर काम आने वाला है। ठीक है, बहुत सारी जगह पर ये चीज हमें काम आने वाली है कि टोटल इक्वल टू होता है left plus right minus one, यानी हमारे पास आ गया लेफ्ट से पोजीशन थी टेन, राइट से पोजीशन थी पंद्रह, और हमने सिंपल सा माइनस वन किया तो टोटल इक्वल टू आ गया मेरे पास चौबीस आ गया। क्या सभी लोगों का चौबीस आ गया है क्या? फटाफट से एक बार थम्स अप करके बता देना कि यस सर बिल्कुल चौबीस आ गया। ठीक है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ट्वेंटी फोर आ गया। अब आप एक बात बताओ, क्या इस फॉर्मूले से आप तीन चीजें फाइंड नहीं कर सकते क्या? अगर आपको लेफ्ट और राइट दे दे, बायां और दायां दे दे, तो आप टोटल निकाल सकते हो। अगर आपको टोटल और लेफ्ट दे दे तो आप राइट निकाल सकते हो। अगर आपको टोटल और राइट दे दे तो आप लेफ्ट निकाल सकते हो। यानी कोई सी भी दो चीजें दे दे तो तीसरी चीजें हम आसानी के साथ निकाल सकते हैं। यस और नो? सही है। कोई सी भी दो चीजें दे दे तो तीसरी चीज हम आसानी से निकाल सकते हैं। लेफ्ट राइट दे देगा तो टोटल निकाल लेंगे, टोटल और लेफ्ट दे देगा तो राइट निकाल लेंगे, टोटल और राइट दे देगा तो लेफ्ट निकाल लेंगे। जी सर बिल्कुल समझ में आ गया। किसी को दिक्कत है यहां तक फटाफट से थम्स अप करके बता दो। जैसे मैं एग्जांपल के तौर के आप तौर पे आपको बता रहा हूं, केस सेकंड, केस सेकंड मैंने ले लिया। इस बार जैसे मैंने ले लिया, पहले तो लेफ्ट और राइट दे रखा था, टोटल पूछ रहा था। इस बार मान लो टोटल ही दे दिया उसने, टोटल दे दिया, मान लो सत्तर लोग हैं। कितने लोग हैं? सत्तर। और राम की लेफ्ट से पोजीशन दे दी इस बार, मान लो तीस दे दी, तो राइट से पोजीशन बता दो जल्दी से। तो हम लोग जानते हैं ना कि सर कोई बात नहीं, इस बार अगर टोटल भी दे दिया है और लेफ्ट से पोजीशन दे दी है तो तब भी फॉर्मूला तो यही है, टोटल इक्वल टू क्या होता है, left plus right minus one. यानी टोटल की वैल्यू दे रखी है सेवेंटी, लेफ्ट से दे रखा है थर्टी, राइट से पोजीशन फाइंड करनी है माइनस वन, तीस में से एक गया तो ये हो गया उनतीस, plus right equal to seventy, seventy minus उनतीस इक्वल टू राइट, यानी राइट से सिंपल सी पोजीशन आ गई सर फोर्टी वन आ गई। कितनी आ गई? फोर्टी वन आ गई। तो भाई पेन चलाने की तो फिर भी जरूरत नहीं थी क्या? पेन चलाने की जरूरत थी क्या? अच्छा सत्तर लोग दिए हुए हैं, कितने लोग दिए हुए हैं? सत्तर लोग दिए हुए हैं। इधर से मैं बैठा हूं तीस नंबर पर, तो इधर कितने लोग बचे? चालीस। भाई टोटल सत्तर लोग हैं। इधर से मैं हूं तीस नंबर पर, तो इधर कितने लोग बचे? चालीस। तो चालीस तो ये लोग हो गए जो बाकी के लोग हैं। और पोजीशन गिनेगा तो चालीस के बाद की पोजीशन मैं कौन से नंबर पे हूं? इकतालीस नंबर पे हूं ना, फोर्टी वन पे हूं ना। पेन चलाने की जरूरत क्या है?
टोटल है सर सत्तर लोग, मैं बैठा हूं तीस पे, तो इधर के लोग कितने हैं? चालीस, और मेरी पोजीशन चालीस के बाद वाली यानी मेरी पोजीशन कौन सी होगी? इकतालीस, फोर्टी वन। तो पेन चलाने की जरूरत कहां है बताओ? पेन चलाने की जरूरत है क्या? पेन चलाने की तो जरूरत ही नहीं है। तो नहीं है तो फिर फटाफट से एक क्वेश्चन करके बता देना कि इस बार मैंने बोला कि नब्बे लोग बैठे हैं भाई, कितने लोग बैठे हैं? नब्बे लोग बैठे हैं, ये राम है, ठीक है, नब्बे लोग बैठे हैं, राम है, और इस बार मैंने राइट से पोजीशन दे दी है कि राइट से पोजीशन है बयालीस, तो लेफ्ट से पोजीशन कितनी होगी? लेफ्ट से पोजीशन कितनी होगी जल्दी से बता दो। राइट से पोजीशन है बयालीस, तो लेफ्ट से पोजीशन कितनी होगी? जो अंत तक बना रहेगा वो जिंदगी की दौड़ में सबसे आगे निकलेगा, क्योंकि वो सबसे पहले जॉब लेके जाएगा और फाइनेंशियली फ्री होगा। बस ये बात याद रख लो, ठीक है। सिंपल है, नब्बे लोग हैं, कितने लोग हैं? नब्बे लोग हैं। इधर से बैठा हूं मैं बयालीस पर, तो इधर कितने लोग हैं? अड़तालीस लोग तो इधर ही हैं। अरे इधर से अगर मैं बयालीस पर हूं तो अड़तालीस परसेंट इधर हैं, तो अड़तालीस यानी अड़तालीस लोगों के गिनने के बाद मैं कौन से नंबर पे आऊंगा? उनचास नंबर पे आऊंगा। पेन चलाने की जरूरत नहीं है, पर तुम तो चला लेना, चला लेना और क्वेश्चन सही कर आना बस, हमें तो यही चाहिए और क्या चाहिए। एक तो पता लगे तुम वहां जाके राग गाने लग जाओ कि Deepak Sir ने तो कहा था कि पेन चलाना ही नहीं है। भैया चला लेना, तुम तो चला लेना पेन, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो लेफ्ट से पोजीशन फाइंड करनी है, नब्बे लोग थे, राइट से दिया हुआ था बयालीस माइनस एक, ये हो गया इकतालीस, तो नब्बे equal to left plus forty one, forty one इधर आ जाएगा, ninety minus forty one equal to left, तो लेफ्ट से पोजीशन आ गई फोर्टी नाइन। सही है कि नहीं है? क्लियर है? तो चलिए इसी बात पे फिर एक क्वेश्चन आप लोग करके बताएंगे मुझे, ठीक है, करिएगा भाई। इस बार मैं दे देता हूं क्वेश्चन आपको, शानदार क्वेश्चन है। टोटल मैंने दे दिए नब्बे लोग और राम की पोजीशन दे दी, आ, ऐसे लिख देता हूं आर एल यानी कि लेफ्ट से, राम की लेफ्ट से पोजीशन दे दी है मैंने आपको पच्चीस और श्याम की राइट से पोजीशन मैंने आपको दे दी है थोड़ा छोटा लिखूं अच्छे अच्छे से ताकि दो क्वेश्चन बन जाएंगे फिर एक ही बोर्ड पे, है ना, आराम से। चलिएगा आ, ये लेते हैं, ये क्वेश्चन है, समझ लो, समझ लो। और मैंने दे दिया कि टोटल इक्वल टू वही नब्बे लोग हैं। राम की लेफ्ट से पोजीशन दे दी है पच्चीस और श्याम की राइट से पोजीशन दे दी है भाई आ, मैंने दे दी है बीस, ठीक है। और मेरा क्वेश्चन ये है कि मिड पर्सन कितने हैं, मिड पर्सन बीच में कितने लोग, दोनों के बीच में कितने लोग हैं, बीच वाले लोग निकालने कि इन दोनों व्यक्तियों के बीच में कितने लोग। चलिए जल्दी से करके बताएंगे फटाफट से। एक व्यक्ति है राम जिसकी बाएं से स्थिति है पच्चीस, एक व्यक्ति है श्याम जिसकी दाएं से स्थिति है बीस, और भाई बीच में कितने लोग बैठे हैं ये ज्ञात करना। सर लॉकडाउन लग गया है राजस्थान में। अरे लगने दो ना यार, लगने दो, तुम तो जम के मेहनत करो, जिस दिन बस एग्जाम में बैठो उस दिन फोड़ फाड़ के निकलो, बस ये विश्वास होना चाहिए। आप तो बस जम के पढ़ाई करो घर पे बैठ के, कोई काम नहीं करना बस, तुम्हें कहीं टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। पता लगा लॉकडाउन लग गया, पिकनिक मनाने निकल लिए भैया नाना नानी के, ऐसा काम मत करना जीवन में, नहीं तो जिंदगी भर पिकनिक नहीं मनाएंगे, फिर काम करना पड़ेगा। और अभी ढंग से काम कर लिया, पढ़ाई कर ली, तो जिंदगी भर पिकनिक मनाना फिर आराम से। पिक्चर खत्म, क्या बात है। अब बहुत सारे लोगों का आंसर देखो तुम यहां पर, यहाँ पे व्यक्तियों की महानता का प्रतीक भी दे रहे हैं कुछ लोग, छियालीस, सैतालीस, फोर्टी सिक्स आंसर दिखाई दे रहा है, फोर्टी सेवन दिखाई दे रहा है, फोर्टी फाइव दिखाई दे रहा है, तीन आंसर तो मुझे तुम यहीं दिखाई दे रहे हो, फोर्टी थ्री भी दिखाई दे रहा है, फोर्टी नाइन भी दिखाई दे रहा है। क्या गजब का व्यक्तित्व है, मतलब ये देखो महानता तो इसी चीज में है। यहां पे कुछ बच्चे अड़े हुए हैं कि नहीं सर हमें तीन चार ऑप्शन से हमारा काम नहीं होता, हमें तो कम से कम एग्जामिनर जब तक आठ दस ऑप्शन नहीं देगा ना तब तक हमें एक आंसर नहीं बता सकते। ये reasoning सिर्फ दिमाग का खेल है और कुछ नहीं है। जिसको खेलना आता है ना वो जीत गया समझ लो, ठीक है। अब नहीं खेलना तो फिर सीख लो यहां पर कैसे खेलना है। क्या दिया था अभी तक तो एक व्यक्ति दे रहा था पीछे वाले क्वेश्चंस में। अरे भाई पीछे वाले क्वेश्चन में तो एक ही व्यक्ति दे रहा था। जब एक व्यक्ति दे रखा हो और बाएं से और दाएं से स्थान दे रखा हो तब तो टोटल निकाल लेते हैं। जब एक व्यक्ति दे रखा हो और लेफ्ट से और राइट से पोजीशन दे रखी होती है तब तो आसानी के साथ टोटल निकाल लेते हैं इस फॉर्मूला से। टोटल इक्वल टू होता है left plus right minus one. पर यहां एक व्यक्ति थोड़ी है, थोड़ा ढंग से तो देखें, क्वेश्चन को तो समझो।
अब यहां पर दो व्यक्ति हो गए, एक तो टोटल, एक राम और एक दे रखा है श्याम। तो भैया पहले तो क्या बनाओगे, डायग्राम बनाना आना चाहिए। कैसे बनाएंगे, ऐसे बनाएंगे कि सर ये दे रखा है हमें टोटल, टोटल में क्या दे रखा है बेटा, 90 परसेंट, ठीक है। एक व्यक्ति दे रखा है राम, एक व्यक्ति दे रखा है राम, और इस राम की लेफ्ट से पोजीशन दे रखी है कितनी, 25। और एक व्यक्ति दे रखा है श्याम जिसकी राइट से पोजीशन दे रखी है तुम्हें 20। क्या मैंने ये डायग्राम सही बनाया है क्या? 100% मैंने ये डायग्राम सही बनाया है। क्यों सही बनाया है इसका कारण आपको बताता हूं मैं, ठीक है। इसका कारण यह है कि भाई जब टोटल की वैल्यू, जब टोटल का जो मान होता है, टोटल का जो मान होता है यानी ये वाला मान, अगर व्यक्तियों के दिए गए स्थानों के मान से, लेफ्ट से और राइट से, व्यक्ति के दिए गए स्थानों के मान से अगर ज्यादा होगा तो ये केस बनेगा सेपरेट केस। अगर टोटल का मान व्यक्तियों के दोनों दिए गए स्थानों के मान से ज्यादा हो और बीच वाले लोग पूछे तो इस केस को बोलते हैं सेपरेट केस, यानी अलग-अलग स्थान बनेंगे इनके, इस तरीके का केस बनेगा, इसको बोलते हैं सेपरेट केस। यानी तब मिड पर्सन हम कैसे निकालेंगे, तब मिड पर्सन निकालने का सिंपल सा फंडा है कि बड़ी वाली संख्या में से छोटी वाली संख्या को माइनस कर दो, यानी कि टोटल में से जो व्यक्तियों के दिए गए स्थानों के मान है लेफ्ट प्लस राइट, बस इनको माइनस कर दो, बीच वाले लोग आ जाएंगे। तो सही तो है, बीच वाले लोग ही तो पूछ रहा है कि बीच में कितने लोग बैठे हैं, ठीक है। तो खत्म, यहां से ये 25 राम के हटाओ, यहां से 20 श्याम के हटाओ, बीच वाले लोग आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे? यानी आंसर क्या आ गया हमारा, हमारा आंसर आ गया कि मिड पर्सन, मिड पर्सन बराबर हो गए 90 माइनस 25 प्लस 20, 90 माइनस 25 प्लस 20 यानी कि 90 माइनस 45 इक्वल टू 45 आ गया भाई। कितना आ गया, 45 आ गया। क्या 45 सभी को आ गया क्या? सिंपल सी चीज है, फिर से समझाता हूं। अगर टोटल का मान व्यक्तियों के दिए गए स्थानों के मान से ज्यादा हो रहा हो, देख लो 20 और 25 को जोड़ोगे तो आप खुद ही देख लो ना, 90 तो 45 से ज्यादा ही होगा ना। टोटल का मान व्यक्तियों के दिए गए स्थानों से मान से ज्यादा हो रहा है तो ऐसा केस बनेगा, सेपरेट केस बनेगा, सही है नहीं है? तब हम क्या करेंगे, सीधा मिड पर्सन, बीच वाले लोग कैसे निकालेंगे, total minus left plus right, ठीक है। टोटल में से बड़े वाली संख्या में से छोटी वाली संख्या को माइनस कर देंगे। परंतु अब देखना भैया यहां पर, अब इसी क्वेश्चन को मैं एक डिफरेंट तरीके से दे रहा हूं आपको, देखना इधर।
इस बार मैंने क्वेश्चन दे दिया तुमको, टोटल इक्वल टू है, टोटल इक्वल टू है मान लो 40, टोटल इक्वल टू कितने दे दिए 40, और राम का बाएं से स्थान दे दिया 25 और श्याम का दाएं से स्थान दे दिया है 20। और अब मैं पूछ रहा हूं कि मिड पर्सन क्या होंगे। अब मैं पूछ रहा हूं कि मिड पर्सन यानी बीच वाले लोग क्या होंगे। ये क्वेश्चन अगर आपने समझ लिया ना तो समझ लो चार कंसेप्ट तुम सीख गए आज। ये क्वेश्चन करके बताओ। इस बार मैंने दिया है टोटल इक्वल टू 40, राम का बाएं से स्थान 25, श्याम का दाएं से स्थान 20, और अब मैंने पूछा है कि बीच में कितने लोग हैं। देखते हैं कितने लोग ज्ञात करते हैं इसको, बीच में कितने लोग हैं। मैंने कहा ना एक बार में तो सही आएगा ही नहीं। आंसर सुनना क्या आ रहा है तुम्हारा, 3 4 5 7 1, 3 4 5 7 1, 5 आंसर तो मुझे अभी अभी दिख गए, ठीक है। आ, इसके अलावा मतलब 5 4 3 2 5, अरे मेरे भाई देखना इधर, मैंने क्या कहा, डायग्राम बनाना आना चाहिए। तो सबसे पहले बनाएंगे आप डायग्राम। आपको टोटल क्या दिया है, 40 लोग दिए हैं। शांत हो जाएं और पूरा का पूरा ध्यान इधर रखें, बस यहां रखें, यही तुम्हारी तकदीर बदलने वाला है, यूं समझ लो। बस ये स्क्रीन तुम्हारी तकदीर जरूर बदल देगी। अगर तुम सच में चाहोगे सफल होना तो हो जाओगे, बस इधर ध्यान रख लो। 40 लोग हैं, कितने लोग हैं, 40 लोग हैं। अब 40 लोगों में राम है, ये कौन है, राम। इस राम का बाएं से स्थान तुम्हें दिया है 25, और एक व्यक्ति है श्याम जिसका दाएं से स्थान दिया है तुम्हें 20। और जब तुम गिन रहे हो कि 25 तो ये हैं और 20 ये हैं, तो ऐसे तो भैया ये तो 45 लोग हो गए। अरे भाई तुमने राम का बाएं से स्थान लिया 25, श्याम का दाएं से स्थान लिया 20, तो 25 और 20 तो सर 45 लोग हो गए यहां पर। पर भैया उसने तो कहा था कि 40 लोग ही हैं। जब लोग ही 40 हैं तो भैया 45 लोग कैसे गिन लेंगे? तो क्या ये डायग्राम जो मैंने इस तरीके से बनाया है क्या वो सही है क्या? बस जवाब देते जाओ तुम तो ढंग से, अच्छे से जवाब देते जाओ, चीजों को समझ लो। इधर एक व्यक्ति बोल रहा है कि सर एमटीएस की क्लास कब से होगी? भाई तू दो चार साल बाद आना, अभी तेरे को पढ़ने की जरूरत नहीं है, पता है नहीं एमटीएस में क्या आता है और मुंह उठा के चले आते हैं बस। फिर कहते हैं कि हमारा सिलेक्शन नहीं होता, घूमते रहते हैं बस इधर से उधर, उधर से इधर। यूं नहीं कि दस मिनट गूगल पे सर्च करके उसका सिलेबस ही देख लें, कम से कम रेगुलर ही हो जाए क्लास के अंदर। नहीं, वो हमें नहीं करना, वो हम नहीं करेंगे सर, हम क्यों सिलेबस देखेंगे, हैं, हम क्यों सिलेबस देखेंगे सर, हमें तो नौकरी चाहिए पर हम सिलेबस नहीं देखेंगे, हम पढ़ेंगे नहीं। ऐसे भी व्यक्तित्व वाले लोग हैं और सीरियसली उनको देखकर ही ऐसा एहसास होता है कि मतलब यार किन लोगों के बीच में क्या पढ़ा रहे हैं यार। मतलब मैं बकायदा यहां पर लिखूं कि ऑर्डर एंड ranking एमटीएस, ये लोगो नहीं पता तेरे को किसका है, ये लोगो नहीं दिख रहा तुझे कि ये लोगो किस चीज का है? ssc का लोगो है ना, तो ssc के सभी जितने भी एग्जाम्स होते हैं उन सब में ये चैप्टर आता है। फिर एमटीएस, फिर डीआरडीओ, फिर एक जना पूछेगा पुलिस, यही काम है बस पूरे दिन भर रोज यही पूछो तुम कि सर ये क्लास किसकी है, एमटीएस की नहीं चलेगी क्या, सीजीएल की नहीं चलेगी क्या? भाई कॉमन क्लास है, कॉमन चैप्टर चल रहे हैं जो सभी एग्जामों में आते हैं, चाहे वो रेलवे हो चाहे ssc हो। ये बात दिमाग में फिट कर लो। ये चार बजे का टाइम तुम्हें याद रखना है और डॉट क्लास के अंदर आ जाना है बस। नेट खत्म हो जाता होगा इनका गूगल पे सर्च करते ही। अब देखो इधर यहां पे समझो क्या समझा रहा था मैं। जब तुम्हें एक, जब तुम्हें टोटल दे रखा था और दो व्यक्तियों के स्थानों के मान दे रखे थे, एक राम का और एक श्याम का, पर इन दोनों व्यक्तियों के जो स्थानों के मान का जो योग हो रहा था पच्चीस और बीस पैंतालीस, तो ये पैंतालीस जो आया था ये पैंतालीस टोटल से कम था ना। जब टोटल से कम मान दे रखा हो, देखो टोटल से कम दे रखा है, जब टोटल से कम दे रखा हो तब तो सेपरेट केस दोनों को अलग अलग बना लेंगे कि एक तरफ पच्चीस वाला बिठा दिया, एक तरफ बीस वाला बिठा दिया, बीच वाले पूछ रहा है सीधा माइनस कर दिया। लेकिन अब क्या करें, अब तो क्या हो गया यहां पर, अब यहां पर केस क्या बन गया, यहां तो कम हो गया, तो गड़बड़ हो गई भाई। अब यहां पर जो टोटल का मान है, यहां पर जो टोटल का मान है वो ज्यादा थोड़ी ना है, टोटल का मान तो कम हो गया भाई। टोटल का मान तो किससे कम हो गया, जो व्यक्तियों के दिए गए स्थान है ना, बाएं और दाएं से, लेफ्ट से और राइट से, लेफ्ट से और राइट से जो दिए गए स्थानों के मान है उससे कम हो गया अब टोटल का मान। भैया ये केस हो गया, अब यहां तो उल्टा हो गया, जब टोटल का मान ज्यादा था व्यक्तियों के दिए गए स्थानों के मान से, तब तो सीधा माइनस कर लिया था कि टोटल में से दोनों व्यक्तियों के स्थानों के मान को माइनस कर दो। लेकिन अब क्या करें, पहली बात तो अब ये केस ही नहीं बनेगा। अब ये केस किस तरीके से बनेगा तो देखना इधर, ये केस बनेगा ओवरलैपिंग का केस। ओवरलैपिंग का केस यानी कि अब राम और श्याम दोनों बैठेंगे तो सही, पर दोनों को क्रॉस करेंगे, एक दूसरे को क्रॉस करेंगे। देखना कैसे, ये देखो, ये बिठा रखे हैं 40 लोग। कितने लोग बिठा रखे हैं? 40 लोग, सही है। अब इन 40 लोगों में एक व्यक्ति बैठा हुआ है राम, ठीक है, और एक व्यक्ति बैठा हुआ है श्याम। पर मैं राम को यहां तक बिठा, यहां से लेफ्ट से गिनूंगा, और राम बैठा है बाएं से 25वें नंबर पर और श्याम बैठा है दाएं से 20वें नंबर पर। यानी राम और श्याम बैठेंगे तो सही, लेकिन अलग अलग नहीं बैठेंगे, सेपरेट नहीं करेंगे, जबकि ये एक दूसरे को क्या करेंगे, क्रॉस करेंगे। और इस कंडीशन को बोलते हैं ओवरलैपिंग। ओवरलैपिंग केस क्या बोलते हैं इसको? ओवरलैपिंग। एक दूसरे को ओवरलैप करेंगे। अगर टोटल का मान व्यक्ति के दोनों के दिए गए स्थानों के मान से क्या हो जाए, कम हो जाए, टोटल का मान व्यक्ति के दोनों के दिए गए स्थानों के मान से कम हो जाए, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, ओवरलैप करेंगे। इसको बोलते हैं ओवरलैपिंग का केस। और ओवरलैपिंग का केस ये होता है, यानी राम को मैंने यहां बिठाया, श्याम को मैंने यहां बिठाया। अब मुझे निकालने हैं बीच वाले लोग, तो ध्यान से देखना। अब अब मुझे ये बीच वाले लोग निकालने कि बीच में कितने लोग बैठे हैं। अगर टोटल का मान व्यक्तियों के दिए गए स्थानों के मान से कम हो जाए तो बीच वाले लोग देखना कैसे निकालते हैं, मिड पर्सन कैसे निकालेंगे। मिड पर्सन के लिए यह फॉर्मूला बनेगा कि भाई आपको पता है कि बड़े में से हमेशा छोटा तो माइनस होता है। यहां टोटल बड़ा था तो लेफ्ट और राइट को माइनस कर रहे थे, अब यहां पर लेफ्ट और राइट बड़ा है, लेफ्ट और राइट बड़ा है तो टोटल को माइनस करेंगे, सही है। लेफ्ट और राइट बड़ा है और तो टोटल को माइनस करेंगे, बड़े वाले में से छोटे वाला तो माइनस होगा ही होगा। लेकिन मुझे एक बात बताना, एक छोटी सी चीज पूछ रहा हूं, इस फॉर्मूले के अंदर आगे आपने पढ़ा होगा कि माइनस टू भी किया जाता है, तो मेरा क्वेश्चन ये है कि सर इस ओवरलैपिंग के केस में मैं फॉर्मूला समझा रहा हूं कि कैसे बनाए। ये ओवरलैपिंग का केस का जो फॉर्मूला होता है जिसके अंदर बीच वाले लोग हम ऐसे निकालते हैं कि left plus right minus total minus two क्यों करते हैं। ये माइनस टू का आज गणित समझाता हूं तुम्हें कि ये माइनस टू क्यों किया जाता है। ये माइनस टू इसलिए किया जाता है क्योंकि जब हम बाएं से राम तक जा रहे हैं तो बीच में श्याम काउंटिंग में आ रहा है कि नहीं आ रहा?
भैया तुम तो राम को गिन रहे हो, पर इसमें श्याम की पोजीशन काउंट हो रही है कि नहीं हो रही है बीच में? और जब तुम श्याम तक जाओगे, श्याम के 20वें स्थान तक जाओगे, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली राम फिर से काउंटिंग में आ रहा है कि नहीं आ रहा? भाई तुम राम तक काउंट कर रहे हो तो श्याम काउंटिंग में आ रहा है, और जब तुम श्याम को काउंट कर रहे हो तो राम भी फिर काउंटिंग में आ रहा है। तो ऐसा थोड़ी है कि दोनों को दो दो बार गिनेंगे, तो दोनों की पोजीशन को एक बार माइनस कर देते हैं, एक बार इसको और एक बार इसको, तो दोनों की पोजीशन के लिए ये माइनस टू किया जाता है। यानी कि सिंपल सा हमारा आंसर क्या आ गया, लेफ्ट प्लस राइट, यानी कि 25 प्लस 20 माइनस टोटल कितना था, 40 माइनस 2, 40 और 2 कितना हो जाएगा, 42, तो 45 में से 42 जाएगा तो 3 आंसर आ गया कि नहीं आ गया? यानी बीच में कितने लोग बैठे हैं, बीच में 3 लोग बैठे हैं, ये हमारा आंसर हो गया। तो दोनों चीजें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? फटाफट से थम्स अप करके बता दो एकदम जबरदस्त तरीके से कि यस सर आज दोनों चीजें हमारी एकदम शानदार तरीके से क्लियर हो गई। ठीक है, देखिए इधर फिर से समझा देता हूं। टोटल आपसे सिंपल सा पूछा है, दो व्यक्ति दे रखे हैं, एक राम दे रखा है और एक श्याम दे रखा है, और टोटल दिया हुआ है, और क्वेश्चन सिर्फ इतना सा है कि राम और श्याम के बीच में कितने लोग बैठे हैं। तो आपको तो बस ये चेक करना है कि सर टोटल का मान, टोटल का मान अगर व्यक्तियों के दोनों दिए गए स्थानों के मान से ज्यादा है तो सिंपल सा गणित है, दोनों को अलग-अलग बिठाएंगे, इधर से राम को हटाया, इधर से श्याम को हटाया, बीच के लोग आ जाएंगे, यानी टोटल में से सीधा राम और श्याम को घटा देंगे, यानी 90 में से सीधा 45 घटा दिया था तो 45 आ गया था। लेकिन अगर, अगर टोटल का मान अब कम हो गया, टोटल का मान खुद का मान ही कम हो गया व्यक्ति के दोनों दिए गए स्थानों के मान से, तो फिर ये वाला केस नहीं बनेगा, इसको बोलते हैं सेपरेट केस। ये सेपरेट केस नहीं बनेगा, ओवरलैपिंग का केस बनेगा, यानी इनकी पोजीशन एक दूसरे को क्रॉस करेगी। ठीक है, यानी इनको ऐसे बिठाया हमने, तब मिड पर्सन निकालने का फॉर्मूला होता है left plus right minus total minus two. ठीक है, क्लियर है? बहुत बढ़िया, लाजवाब। चलिए अब एक क्वेश्चन मुझे करके बता देना आप लोग फटाफट से, देखना इधर। अब मैक्सिमा और मिनिमम का भी यही कंसेप्ट होता है, ठीक है, कि अधिकतम मैक्सिमम कितने लोग बैठे हैं और मिनिमम कितने लोग बैठे हैं, पंक्ति में मैक्सिमम कितने लोग बैठे हैं और मिनिमम कितने लोग बैठे हैं। जैसे क्वेश्चन में दे रहा हूं आपको, जैसे पहले एक क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है, राम की लेफ्ट से पोजीशन है 12 और श्याम की राइट से पोजीशन है 26। ठीक है, राम की लेफ्ट से पोजीशन है 12 और श्याम की राइट से पोजीशन है 26 और बीच में मिड पर्सन बोल रहा हूं। मिड पर्सन इस बार मैंने खुद ने दे दिया तुम्हें कि मिड पर्सन जो है, मिड पर्सन जो है वो कितने, पांच है, ठीक है। तो मैक्सिमम कितने लोग बैठे हैं, मैक्सिमम यानी अधिकतम कितने लोग बैठे हैं। आपको दो चीजें निकालनी, एक तो मैक्सिमम कितने लोग बैठे हैं और एक मिनिमम कितने लोग बैठे हैं, ये निकाल। मैक्सिमम कितने लोग बैठे हैं और मिनिमम कितने लोग बैठे हैं। राम बारह पर है, श्याम छब्बीस पर है, दोनों के बीच में पांच लोग हैं। मैक्सिमम कितने लोग होंगे, मिनिमम कितने लोग। चाहे आप SSC gd का एग्जाम दे लें, सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस, सीपीओ, कोई सा भी एग्जाम दे लो दोस्तों, आपके नंबर पूरे ही आने वाले हैं। बस आप ये बात दिमाग में डाल लो, आपके नंबर बिल्कुल पूरे आएंगे। एक एक नंबर, एक एक कंसेप्ट को हम ढंग से पढ़ेंगे, बस आपको रेगुलर होने की जरूरत है और कुछ नहीं, ठीक है। सभी लोग दिल से लाइक कर दें, सेशन को एक बार शेयर कर दें बढ़िया तरीके से। चलिए देखिएगा, सिंपल सी चीज है, अगर मैक्सिमम निकालना है तो कौन सा केस होगा, सिंपल सी चीज देखना आप इधर। अरे भाई अगर मैक्सिमम अधिकतम लोग निकालने हैं, मुझे मुझे निकालना है मैक्सिमम, जिसको हम बोलते हैं अधिकतम। क्या बोलते हैं, अधिकतम। मैक्सिमम लोग निकालना है यानी अधिकतम लोग निकालने हैं मुझे, ठीक है। तो मैक्सिमम के लिए फॉर्मूला क्या होगा, सेपरेट केस। ये कौन सा केस बनेगा भाई, मैक्सिमम का मतलब होता है सेपरेट, सेपरेट केस यानी अलग अलग स्थिति ले लेंगे। व्यक्तियों की स्थिति क्या ले लेंगे, अलग अलग, अलग अलग स्थिति ले लेंगे। तो सिंपल सा फॉर्मूला ये होता है, left plus right, left plus right plus mid person, left plus right plus mid person, ये फॉर्मूला हो गया। ये फॉर्मूला किसके लिए हो गया, मैक्सिमम के लिए। ये फॉर्मूला किसके लिए हो जाएगा, मैक्सिमम के लिए हो जाएगा। और अगर मिनिमम निकालना है मुझे, मुझे अगर क्या निकालना है इसके अंदर मिनिमम निकालना है, अगर मुझे निकालना है मिनिमम, अगर मिनिमम निकालना है तो भैया सेपरेट केस ले नहीं सकता ना। अगर मुझे न्यूनतम लोग निकालने हैं, न्यूनतम लोग निकालने हैं तो केस किसका बनेगा? ओवरलैपिंग का। केस किसका बनेगा? ओवरलैपिंग। ओवरलैपिंग का केस बनेगा, यानी कि एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, व्यक्ति एक दूसरे को क्या करेंगे? क्रॉस करेंगे। और जब क्रॉस करेंगे तो अभी अभी आपने पढ़ा है कि क्रॉस करने पर क्या होगा, ठीक है। अब आप क्या करोगे, ऑब्वियस सी बात है, दोनों व्यक्तियों को जोड़ोगे, लेफ्ट प्लस राइट, दोनों व्यक्तियों को जोड़ोगे तो जरूर, ठीक है। अब इसमें से क्या करोगे आप भाई, दोनों के बीच में देखो भाई न्यूनतम निकालने हैं ना, ऑब्वियस सी बात है, न्यूनतम लोग निकालने हैं, तो अभी देखना क्या करोगे आप, आप बीच वाले व्यक्ति दो बार रिपीट होंगे। देखो आप, आपको न्यूनतम निकालने, ये देखिए ये ओवरलैपिंग का केस होता है, न्यूनतम का केस। तो न्यूनतम के केस के लिए क्या करते हैं, जब आप देखो राम तक जा रहे हो तो श्याम जो है, श्याम को भी गिन रहे हो और बीच में जो लोग आ रहे हैं वो भी गिनाई में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, वो भी गिनने में आ रहे हैं। देखो आप ध्यान से देखो, जब ओवरलैपिंग का केस होता है, जब न्यूनतम का केस होता है, तब क्या होता है भाई, सेपरेट। अधिकतम में तो क्या हो गया, राम को अलग बिठाया, श्याम को अलग बिठाया, बीच वाले अलग बिठाए, तीनों को जोड़ दिया, राम को भी जोड़ दिया, श्याम को भी जोड़ दिया, बीच वाले भी जोड़ दिए, टोटल आ गया नब्बे। सही है नहीं है? पच्चीस, बीस और पैंतालीस थे बीच में, तीनों को जोड़ दिया, नब्बे आ गए। लेकिन अब अगर मान लो ये है, ठीक है, अब ये है, अब आप अगर राम तक गिन रहे हो, देखो आप राम तक गिन रहे हो तो श्याम भी गिनाई में आ रहा है और बीच वाले लोग भी गिनाई में आ रहे हैं। जब आप श्याम तक जाओगे, जब आप श्याम तक जाओगे तो राम गिनाई में आएगा और बीच वाले लोग भी गिनाई में आएंगे। तो हम क्या करेंगे, न्यूनतम के लिए क्या करेंगे, राम और श्याम को तो जोड़ोगे, पर ये जो बीच में लोग आ रहे हैं ना, बीच वाले लोग दो बार गिनाई में आ रहे हैं, राम तक जा रहे हैं तो भी गिनाई में आ रहे हैं, श्याम तक जा रहे हैं तो भी गिनाई में आ रहे हैं, तो पहले तो इनको माइनस करेंगे। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, left plus right minus mid, ठीक है, क्या बनेगा, left plus right, left plus right minus mid, minus mid person, और क्या करेंगे, माइनस टू, राम और श्याम की खुद की स्थिति भी माइनस होगी। ये दोनों फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, मैक्सिमम और मिनिमम के, ठीक है। ये मैक्सिमम का फॉर्मूला है left plus right plus mid person, सीधा ही, और मिनिमम के लिए left plus right minus mid person minus two. तो बनाओ भाई, चलो अब बनाते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए, अब चाहते करने वाला तो डायरेक्टली भी कर लेगा और समझने वाला व्यक्ति आराम से डायग्राम बना के भी समझ सकता है कि अच्छा ये रहा राम और ये बाएं से बैठा बैठा है बारह नंबर पे, ये है श्याम, और श्याम दाएं से बैठा है 26 नंबर पे, बीच में उसने बोला है कि पांच लोग हैं, और अधिकतम कितने लोग हैं, तो बस रख दो फॉर्मूले में अधिकतम कितने लोग हैं, ये रख दिया आपने फॉर्मूले में, ठीक है। मैक्स मैक्स पर्सन कितने आ जाएंगे, मैक्स पर्सन आ गए हमारे पास 12 प्लस 26 प्लस बीच में कितने हैं पांच, टोटल हो गया तियालीस, फोर्टी थ्री परसेंट मैक्स हो गया। अब मिनिमम लोग निकालने हैं, तब आप क्या करोगे, कैसा फॉर्मूला बनेगा, सेपरेट वाला केस नहीं बनेगा, केस कैसा बनेगा इस तरीके से कि ये पंक्ति है, इस पंक्ति में क्या करना है, राम बैठा है, राम लेफ्ट से 12 पे बैठा है, श्याम बैठा है, श्याम राइट से 26 पर बैठा है, और इन दोनों के बीच में पांच लोग हैं, ठीक है। यानी इन दोनों ने ओवरलैप कर दिया, छोटी पंक्ति बना ली, कम लोग ज्ञात करने ना, तो कम लोग ये आ गया, यानी कि लेफ्ट से 12, राइट से 26, माइनस बीच में कितने थे पांच लोग, और माइनस दो, तो क्या आंसर आ जाएगा 26 और ये हो गया 38, 38 में से आपके पास में 7 चला गया तो ये आ गया 31। क्या ये चीज आपको समझ में आ गई सभी? क्या ये चीज समझ में आ गई? फॉर्मूले दोनों याद हो जाएंगे, left plus right plus mid person तो ये maximum, left plus right minus mid minus two तो ये हो गया मिनिमम। ठीक है सर, हमने पहले ही बना दिया था, बहुत बढ़िया, लाजवाब, शानदार। तो फिर आप एक क्वेश्चन कर लोगे ना, आप जल्दी से थम्सअप करके बता दो कि यस सर कर लेंगे, जल्दी से मुझे थम्सअप करके बता दो कि यस सर डेफिनेटली कर लेंगे, ठीक है कर लेंगे। तो ये लीजिए, मैं दे रहा हूं आपको एक क्वेश्चन और आप लोग मुझे करके बता दीजिएगा जल्दी से अब, है ना। देखिएगा, राम की लेफ्ट से पोजीशन है, राम की लेफ्ट से पोजीशन है 12, श्याम की राइट से पोजीशन है 26, और मैं बोल रहा हूं कि इनके बीच में, इनके बीच में 15 लोग बैठे हैं। कितने लोग बैठे हैं? बीच में 15 लोग बैठे हैं, तो मिनिमम कितने लोग बैठे हैं ज्ञात करके बताओ, मिनिमम कितने लोग बैठे हैं ज्ञात करके बताओ, न्यूनतम कितने लोग बैठे हैं। चलिए, राम की लेफ्ट से पोजीशन है 12, श्याम की राइट से पोजीशन है 26, बीच में है 15 लोग, और न्यूनतम ज्ञात करके बता दीजिए। चलिए ऑप्शंस मैं आपको दे देता हूं। पहला ऑप्शन मैं आपको दे देता हूं 21, दूसरा ऑप्शन मैं आपको दे देता हूं तिरपन, तीसरा ऑप्शन मैं दे देता हूं आपको अड़तीस, और चौथा ऑप्शन मैं आपको दे देता हूं अच्छा सा नंबर बता दो फिर बढ़िया सा। इकतीस, ये लीजिए, ये लीजिए। चलिए अब आप करके बता दीजिए। मैंने क्या कहा, कॉन्फिडेंस बिल्ड करना और ओवर कॉन्फिडेंट होने में जमीन आसमान का फर्क। क्या बात, बहुत बढ़िया आंसर आ गया। मिनिमम पर्सन आए हैं आपके 21 और मैक्सिमम पर्सन आए हैं तिरपन। क्या बात है, 21 आ गया सभी का। फटाफट से थम्स अप करके बता दो, जल्दी से थम्स अप करके बता दें कि यस सर 21 आ गया क्या। आ, कुछ लोगों ने निकाला है तिरपन, मैक्सिमम सर तिरपन और मिनिमम आया है 21। तो एक आंसर बताओ ना, क्वेश्चन तो एक ही पूछा है मैंने तुमसे, तुमसे जो पूछा गया तुम उसी का जवाब दो ना, तुमसे तुमसे जितना पूछा गया आप उतने का जवाब दें बस, ताकि मुझे सटीक अंदाजा हो सके कि हाँ आपने ये आंसर निकाला। क्या बात, 21। जिस व्यक्ति ने 21 निकाला है ना, यहां से ये पता लगता है कि वो कितनी सोचने और समझने की क्षमता रखता है। यहां पर जिस व्यक्ति ने 21 निकाला है ना, 21, यहां से ये पता लगता है कि उसकी सोच का दायरा कितना है, वो सोच पाता है या फिर बस बती बनी बनाई या किताबों में मिलने वाली बातों तक ही सीमित रहता है और आंसर निकालता है। भाई किताबों के भरोसे बैठे रहोगे ना तो जिंदगी में आधी से आधी चीजें ही सीख पाओगे बस। ठीक है, मैं चाहता हूं कि अगर आप किसी भी चीज को सीखे दुनिया में, याद रखना एक चीज, मेरी बात आज अमल कर लेना इस बात को, जब भी कोई भी चीज सीखे ना तो पूरी सीखें, आधा अधूरा कभी सीखे ही ना, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान जिंदगी में हमेशा हानिकारक होता है, वो आपको पीछे ही धकेलेगा। या तो उस चीज की पूरी नॉलेज ले लें और फिर आगे बढ़ें, अदरवाइज फिर लें ही ना। ठीक है, क्योंकि आधा अधूरा तो फिर वो मतलब ही नहीं है ना उसका। तो अब देखना इधर यहां पे चीजों को समझना। सर आपने ये फॉर्मूला बताया कि मिनिमम का ये फॉर्मूला होता है left plus right minus mid minus two. Sir हमने यही फॉर्मूला यहां पर लगाया, सर हमने यही फॉर्मूला यहां पर लगाया कि आपसे मिनिमम लोग पूछा कि मिनिमम कितने लोग हैं, और फॉर्मूला ये था left plus right minus mid minus two, और हमने इसी फॉर्मूले को लगाया सर। इसी फॉर्मूले को कैसे लगाया, लेफ्ट से पोजीशन कितनी थी 12 थी, राइट से पोजीशन कितनी थी 26 थी, बीच में कितने लोग बैठे थे 15 लोग बैठे थे, और हमने माइनस दो किया, हमने यहां पे आया सर 38, और 38 में से ये 17 चला गया तो सर 21 ही तो आया।
सर न्यूनतम लोग कितने बैठे हैं पंक्ति में? 21 लोग बैठे हैं। पर थोड़ा सा सोच नहीं रहे मूर्ख प्राणी, बिल्कुल सोचते नहीं है, सोचते ही तो नहीं है। यही तो सबसे बड़ी जीवन की समस्या है कि अरे भाई तुम कह रहे हो कि पंक्ति में 21 लोग बैठे हैं, तुम कह रहे हो कि पंक्ति में 21 लोग बैठे हैं, तो 21 लोगों में शाम के 26 स्थान कैसे गिन लिए तुमने? ये तो बताओ मुझे। जब लोग ही तुमने कहा कि लोग ही भैया पंक्ति में 21 बैठे हैं, तो 21 लोगों में तुमने 26 कैसे गिन लिए फिर? इस बात का जवाब दो तुम तो बस मुझे। सोचो एक बार, थोड़ा सोचो, सोच के देखो एक बार, थिंक अबाउट इट, सोच के देखिए एक बार कि जब आप इस फॉर्मूले से निकाल रहे हो तो आपका आंसर कितना आ रहा है? 21 आ रहा है। अरे भाई 21 आ रहा है तो एक बात बताओ, 21 लोगों में, 21 लोगों में हम श्याम का स्थान 26 कैसे गिन सकते हैं? राम का स्थान 12 तो गिन सकते हैं भाई, राम का स्थान बाएं से 12 है ये तो गिन सकते हैं, पर श्याम को तो बिठा ही नहीं सकते, श्याम को तो बिठा ही नहीं सकते। बताओ सही है या नहीं है? फटाफट से थम्स अप करके बताओ कि यस सर बिल्कुल सही है, hundred percent sir, yes sir possible ही नहीं है, ये 21 आंसर आ जाए ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका मतलब क्या है कि इसकी भी लिमिटेशन है, ओवरलैपिंग का जो केस होता है उसकी भी लिमिटेशन है। देखना अब इधर कैसे ओवरलैपिंग का केस, मिनिमम पर्सन आप सिर्फ तब तक ही निकाल सकते हो। आप ये ओवरलैपिंग का जो केस जिसको हम बोलते हैं, मिनिमम पर्सन का मतलब हो गया ओवरलैपिंग केस। ओवरलैपिंग केस तब तक ही वैलिड है जब बीच में बैठे गए व्यक्तियों की संख्या का मान सबसे कम दिए गए मान से कितना कम हो, दो कम हो। यानी ये क्वेश्चन वैलिड कब होगा, मिनिमम के लिए ये क्वेश्चन वैलिड कब होगा कि जिसका न्यूनतम मान दे रखा है, जिस व्यक्ति का न्यूनतम मान दे रखा है, जिस व्यक्ति का न्यूनतम मान दे रखा है, जैसे राम, राम का मान न्यूनतम है, न्यूनतम व्यक्ति के दिए गए मान से दो कम, यानी कि देखना इधर 12 माइनस दो, अगर बस बीच में बैठे गए व्यक्तियों की संख्या 10 तक दे रखी है, बीच में बैठे गए व्यक्तियों की संख्या 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, 7 है, 8 है, 9 है, 10 है, बस 10 तक ही वैलिड है, बस ये यहां तक ही वैलिड है। अब देखो यहां पर तुम्हें दिया था, ठीक है, यहां पर कितना दिया था तुम्हें, 5 दिया था, है ना। यहां पर बीच में बैठे गए व्यक्तियों की संख्या का मान कितना दिया था, 5, 5 दिया था, तो तुमने आसानी के साथ निकाल लिया था कितना, 31 निकाल लिया था तुमने, वैलिड था, क्योंकि 31 लोगों में आप 12 भी गिन सकते हो और 31 लोगों में आप 26 भी गिन सकते हो, क्वेश्चन वैलिड था, सही है। तो बीच में बैठे गए व्यक्तियों की संख्या का मान जो न्यूनतम 12 और 26 में न्यूनतम मान कौन सा है, ये 12, तो इससे दो कम तक यानी 10 तक वैलिड है, बस 10 तक आप ओवरलैपिंग का केस बना सकते हो। आप सिर्फ 10 तक ओवरलैपिंग का केस बना सकते हो। 10 से ज्यादा जैसे ही हो गया, मान लो 11 हो गया, तो आप न्यूनतम फिर ओवरलैपिंग का केस नहीं बना सकते। 12 दे दिया तो ओवरलैपिंग का केस नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि 12 लोग तो मिनिमम ये हैं, ठीक है, और इससे दो कम यानी 10 तक ही वैलिड था क्वेश्चन, तो 10 से ज्यादा जैसे ही दे दिया, 15 दे दिया, तो ये केस तो बनेगा ही नहीं, ये ओवरलैपिंग का केस तो बनेगा ही नहीं। अब ये ओवरलैपिंग का केस नहीं बनेगा और फिर भी पूछ रहा है कि न्यूनतम कितने लोग हैं, ठीक है सर, ये कैसे, जब ओवरलैपिंग का केस बनना ही नहीं है और फिर भी हमें व्यक्तियों को बिठाना है, तो जब न्यूनतम यानी ओवरलैपिंग का केस अगर फेल हो जाए, ओवरलैपिंग का केस अगर फेल हो जाए, ओवरलैपिंग केस अगर फेल हो जाए तो आप क्या करोगे, सेपरेट केस। तब आप क्या निकालेंगे, सेपरेट केस निकालेंगे। अगर ओवरलैपिंग का केस अगर आपका फेल हो जाता है, ठीक है, तब आप सेपरेट केस निकालेंगे। क्लियर है? तो सेपरेट केस का मतलब क्या हुआ, यानी कि व्यक्तियों को बिठाएंगे जरूर पर सबको अलग अलग। जैसे राम, राम की लेफ्ट से पोजीशन कितनी थी, 12 थी। श्याम की राइट से पोजीशन कितनी थी भैया, 26 थी, ठीक है। बीच में कितने लोग थे, 15 लोग थे। तब आप सेपरेट केस लेंगे और सेपरेट केस का सीधा सा मतलब है कि आपको फिर मिनिमम की जगह क्या निकालना पड़ेगा, सेपरेट केस, यानी आपके अधिकतम वाला जो आंसर होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। यानी 12 प्लस 26 प्लस 15 सभी को जोड़ देंगे, कितना आ गया, तिरपन आ गया। यानी इस क्वेश्चन का आंसर यहां पर क्या होगा, तिरपन होगा। क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर यहां पर तिरपन होगा, ठीक है। यानी कि व्यक्ति आप पंक्ति में बिठाओगे जरूर, लेकिन ओवरलैप करके नहीं बिठा सकते, अलग अलग करके बिठा सकते हो। तो अब आप ये बोल लो कि न्यूनतम व्यक्ति भी इस कंडीशन के अकॉर्डिंग तिरपन ही बैठेंगे और मैक्सिमम भी तिरपन ही बैठेंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक है, अगर ये दोनों ही नहीं दे रखे होते, 21 भी नहीं दे रख, मतलब ये तो खैर वैसे ही रॉन्ग है, अगर मान लो ये तिरपन भी आपके क्वेश्चन में नहीं दे रखा होगा तो एक चीज आपको जरूर दे रखी होगी, C and D can not be determine, हम निर्धारित नहीं कर सकते। बात समझ में आई? बात समझ में आई कि नहीं आई? फटाफट से थम्स अप करके बता दो कि यस सर बात समझ में आई। जिंदगी में ये बता देना, आज आपने हजारों बार आपने जीवन में हजारों बार शायद आपने ये ranking चैप्टर पढ़ा होगा, ठीक है, और इसी तरीके से आपने और भी चैप्टर्स पढ़े होंगे, लेकिन तह तक दोस्तों अगर आप नहीं पढ़ रहे हो तो आज के कंपटीशन के दौर में कहीं ना कहीं आपके चूकने के चांसेस बन सकते हैं। और मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि मुझसे पढ़ने वाला जो भी स्टूडेंट यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है, वो चाहे कहीं पर भी दोस्तों मुझसे पढ़ता है, चाहे वो स्पेशल क्लास में, प्लस में या यहाँ पर पढ़े, लेकिन वो चीज़ें पूरी ही पढ़े, आधा अधूरा ज्ञान हमेशा हानिकारक है, ठीक है। ऐसे ही लॉजिकल reasoning की दोस्तों मैं आपसे बात करूं कि लॉजिकल reasoning एक अपने आप में बड़ा ही बड़ा ही मतलब अथाह सागर बन चुका है, जबरदस्ती लोगों ने उसको हवा बना रखा है, ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि आप लोगों ने सबसे कम टाइम लॉजिकल reasoning को दिया है, ठीक है। और मैं सबसे पहले प्लस कोर्स के अंदर लॉजिकल reasoning ही स्टार्ट कर रहा हूं, इसीलिए ताकि मैं अभी समय है तो क्यों ना हम उसको और, और बखूबी और डिटेल के साथ में हम लोग समझ पाए, ठीक है। वर्बल reasoning अपनी यहां से चल रही है, मैं चाहता हूं आप लॉजिकल reasoning को भी ज्वाइन करें, ठीक है। लॉजिकल reasoning प्लस से पढ़ लें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डेढ़ दो हजार पांच हजार से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम लोग चीजें कम से कम पूरी सीख जाएंगे, हर एक सब्जेक्ट में प्रॉपर प्लानिंग के साथ में आगे बढ़ेंगे तो जॉब तो हम लेकर ही जाएंगे, ये हमारा प्रण है और ये हमने किया हुआ है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? फटाफट से थम्सअप कर दो एक बार कि यस सर बात समझ में आ गई। सभी लोगों का थम्सअप आना चाहिए, क्लियर है? तो ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन न्यूनतम यानी ओवरलैप की कंडीशन तब तक वैलिड होती है जब जिन दो व्यक्तियों का मान दे रखा है उसमें सबसे छोटे वाले को पकड़ लिया, सबसे छोटे वाले से चेक कर लिया, दो कम उतने ही लोग मिड पर्सन हो सकते। अगर उससे ज्यादा दे रखा है तो ओवरलैपिंग का केस नहीं बनेगा, फिर केस सेपरेट केस बनेगा और सेपरेट केस बनेगा तो अलग-अलग बिठाकर ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। तो होमवर्क के लिए काफी सारे क्वेश्चंस दोस्तों मैं आपको दे रहा हूं, ठीक है। आज तो अपनी बेसिक क्लास थी, लेकिन ये बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो आपको करने हैं, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, ये देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को आप लोग घर पे करिएगा, बड़ा मजा आएगा आपको। अब आप क्वेश्चन जब आप करेंगे तो आपको और इंटरेस्ट आएगा और हम लोग बिल्कुल इसी तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। तो भाई मैं इसी की बात कर रहा था कि लॉजिकल reasoning का बैच चालू हो रहा है 21 तारीख से, 16 तारीख वाला बैच तो मिलेगा ही आपको, 21 तारीख से बिल्कुल फ्रेश न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है लॉजिकल reasoning का, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग इस बैच को ज्वाइन करें, वर्बल हो, नॉन वर्बल हो, लॉजिकल हो, सारी चीजें यहां से पढ़ लें, ठीक है। मैथ्स की क्लासेस भी, साइंस की क्लासेस भी, इंग्लिश की क्लासेस, सारी क्लासेस के टाइमिंग्स अलग अलग हैं। अंकित सर की क्लास, साहिल सर की क्लास, नीरज सर की क्लास, सबकी क्लास आपको मिलने वाली है भाई, वो भी अलग अलग टाइमिंग पर। तो क्यों ना बेहतरीन तरीके से हम लोग ज्वाइन करें, ठीक है।
इस एक ही रेफरल कोड के माध्यम से आपको सारी क्लासेस मिल जाएगी। D double E P U one zero, D double E P U one zero, Deepu ten code लगाकर आप बैच को ज्वाइन कर लेंगे, टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। ठीक है गाइस, कैसे ज्वाइन करना है ये मैं आपको बता देता हूं। आपको एक तो कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा इसके अंदर, ठीक है, इसके अलावा टेस्ट सीरीज भी आपको मिल जाएगी, क्योंकि बिना टेस्ट के सिलेक्शन होगा नहीं दोस्तों, तो टेस्ट सीरीज भी बहुत जरूरी है, इसलिए टेस्ट सीरीज भी आपको इसी में मिल जाएगी। अगर आप जीडी या एमटीएस में सौ प्रतिशत हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो सीटें टोटल मिला के पचास हजार है, हमें तो एक ही चाहिए लाइफ सिक्योर करने के लिए, और सबसे ज्यादा सिलेक्शन अपन ही देने वाले हैं, ये बात आप दिमाग में डाल लो, बस आप रेगुलर रहो, अपने आप सिलेक्शन होगा। ठीक है, क्लियर है? तो D double E P U one zero Deepu ten code लगाकर आप बैच को ज्वाइन कर लेंगे। Reasoning by Deepak Sir, ठीक है, याद रखिए। UPSI के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हो, पुलिस वाले, पटवारी वाले, ग्रुप डी वाले, एनटीपीसी सीबीटी टू वाले, भैया ढिलाई छोड़नी नहीं, ठीक है, बिल्कुल ढिलाई छोड़ने की जरूरत नहीं। रिलैक्स होके मस्त तरीके से जितना पढ़ा रहे हैं पढ़ो, शानदार तरीके से। लॉजिकल reasoning चालू हो रही है, बता दिया मैंने आपको, सोलह वाला और इक्कीस तारीख वाला दोनों बैच मिल जाएंगे। और जो प्रीवियस कंप्लीट हो चुका बैच है, अगर आपको जल्दी कवर करना है तो आपको इसकी क्लासेस भी मिलेगी। वैसे अगर आपको समय नहीं मिलेगा, इसलिए आप साथ के साथ ही जो मैं पढ़ा रहा हूं बस उतना करते जाओ, ठीक है। तो Unacademy लर्निंग ऐप को सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर पे सर्च करो, सर्च करने के बाद में इंस्टॉल कर लो। Unacademy लर्निंग ऐप को इंस्टॉल कर लिया आपने, फिर लॉगिन करो और लॉगिन करने के बाद में आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे। आपका गोल क्या है? ssc एग्जाम कैटेगरी आपका गोल है, ssc एग्जाम कैटेगरी में ही मिलेगी ये क्लासेस, ठीक है। रेलवे वाले रेलवे सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ssc एग्जाम कैटेगरी में आपको जीडी, एमटीएस और रेलवे वाले भी वैसे तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इंग्लिश नहीं पढ़ेंगे और क्या, बाकी तो सारी चीजें वही है, ठीक है। तो आप ssc कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे, फिर आप प्लस सेलेक्ट करेंगे। प्लस सेलेक्ट करने के बाद में आप गेट सब्सक्रिप्शन पर जाएंगे। गेट सब्सक्रिप्शन पे जाने के बाद में जो मॉड्यूल, सब्सक्रिप्शन का मॉड्यूल निकल कर आएगा, उसमें बारह महीने या चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन सेलेक्ट कर लेंगे और वो नीचे रेफरल कोड लगाएंगे। वो रेफरल कोड पूछेगा, यू हैव रेफरल कोड, तो वहां पे लगाना है आपको दीपू टेन। दीपू टेन कोड आप जैसे ही लगाएंगे D double E P U one zero, तो उसके बाद में आप लोग पेमेंट कर लीजिए। पेमेंट आपके हिसाब से आप किसी का भी कर सकते हो, ठीक है। मतलब आप credit card, debit card, net banking, UPI, Google Pay, जिससे आप चाहें उससे आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद में दोस्तों बस आपको ये सारे बेनिफिट्स मिलने वाले। बेनिफिट सुन लो आप क्या क्या मिलने वाला है आपको। आपको एक तो सभी टीचर्स की क्लासेस मिलने वाली है, सारे मल्टीपल कोर्सेज एक ही सब्सक्रिप्शन से मिल जाएंगे दीपू टेन कोड लगाकर, ठीक है। आपको हर तीन सेशन के बाद में डाउट सेशन मिलेगा, हर तीन सेशन के बाद में अपने डाउट क्लियर कर लो। आपको पीडीएफ मिलेगी, स्टडी मटेरियल जो है पीडीएफ के रूप में मिलेगा। आप डायरेक्टली मुझसे बात कर सकते हो, प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस मिलेंगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मिलेंगे, क्विज मिलेगी, होमवर्क क्वेश्चन मिलेंगे। कैसे नहीं होगा सिलेक्शन भाई, क्यों नहीं होगा? हंड्रेड परसेंट होगा। अपने आप पे भरोसा रखो और जिस तरीके से चीजें बताइए बस उस तरीके से ज्वाइन करते हुए स्टडी करना चालू कर दो, ठीक है। ये मेरी प्रोफाइल है, इस प्रोफाइल को सर्च कर लेना, दीपक तीर्थयानी के नाम से आपको प्रोफाइल मिल जाएगी, ठीक है। दीपक कुमार तीर्थयानी के नाम से आपको प्रोफाइल मिल जाएगी, उसको फॉलो कर लेना। ssc कैटेगरी में आपको सारी क्लासेस मिल जाएगी। रात को नौ बजे भी स्पेशल क्लास होती है, ये क्लास छोड़नी नहीं है, हर चीज जरूरी है। सोने से पहले रात को नौ बजे मॉक टेस्ट जरूर लगा ले मेरे साथ, ठीक है। Unacademy लर्निंग ऐप पर फ्री स्पेशल क्लास के अंदर, और संडे को ये जो टेस्ट होता है बारह बजे, इस टेस्ट को आप लोग जरूर दीजिए, ठीक है। क्लियर है? रात को नौ बजे क्लास होने वाली। तो थैंक यू सो मच भाई, ठीक है, थैंक यू सो मच। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, और जितना कम अपने आप को नेगेटिव करो ना उतना अच्छा। अरे कोरोना हो गया, पेपर होगा नहीं होगा, पेपर होना ही है, ठीक है, पेपर होना ही है। और ये घटना सिर्फ आपके साथ ही थोड़ी हो रही है, सबके साथ हो रही है यार, सही नहीं है। सब लोग, लॉकडाउन का मतलब ये हो गया सभी घर पे बैठ गए ना भाई, ऑब्वियस सी बात है। तो जब भी एग्जाम तो होने ही है, जब भी होंगे तो आप लोगों को मौका मिले तो बस मौके पे चौका पड़ना चाहिए फिर, और उसके लिए मेहनत आज से ही करनी पड़ेगी। ऐसा थोड़ी है कि यार पांच दिन बाद उठेंगे और फिर मेहनत करना चालू करेंगे, नहीं, चीजें तो रोज अपनी नई चल रही हैं, रोज सीखेंगे, रोज आगे बढ़ना है, ठीक है। ओके गाइस, चलिए तो thank you so much. PDF आपको नीचे कमेंट बॉक्स में पिन कर दी जाएगी। लॉजिकल reasoning का बैच बहुत मेहनत करके बहुत शानदार कंटेंट के साथ में दोस्तों आने वाला है, ज्वाइन कर लीजिएगा दीपू टेन कोड लगाकर। थैंक यू सो मच. इसी तरीके से हंसते रहिए, रोज क्लास अटेंड करिए और आगे बढ़िए। Love you, bye, take care, have a nice day. Video को शेयर कर देना और लाइक जरूर कर देना। ओके गाइस, चलिए बाय, टेक केयर। जी हाँ, पीडीएफ में क्वेश्चंस मिलेंगे, आप उन क्वेश्चन।